Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ मैं मेरा सारे Succulents और कैक्टस को मैं कैसे करके केयर करती हूँ वही आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया है कि मैं कैसे करके मेरे Succulents को इन गर्मियों में केयर कर रही हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो इसीलिए आज मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो मैं जैसे करके केयर करती हूँ वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और आप भी वैसा ही करके केयर कीजिएगा तो आपका प्लांट भी ऐसा ही हेल्दी रहेगा और समर में आपका प्लांट्स ख़राब नहीं होगा अगर आप मेरे जैसा करके केयर करेंगे तो। तो इसीलिए वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा तो आपका प्लांट्स भी ऐसा ही हेल्दी रहेगा। तो फ्रेंड्स, चलिए अभी हम बात करते हैं इन प्लांट्स का समर केयरिंग के बारे में। फ्रेंड्स, पहला जो काम है इन प्लांट्स में, हमें इस समर में धूप और बारिश के पानी से हमें बचाना है। तो धूप ये दोनों में से बचाने के लिए आपको आपका Succulents और कैक्टस को, कैक्टस तो हम फिर भी बारिश के पानी सेंस कर सकते हैं, लेकिन Succulents तो बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए हमें इन सबको शेड के नीचे रखना है धूप और ये बारिश के पानी से बचाने के लिए। लेकिन धूप तो हमें चाहिए, वो कितना चाहिए वो भी हम बातें करेंगे। तो इसके लिए आपको शेड के नीचे रखना है और ऐसा जगह पे रखना है जहाँ पे कम से कम सुबह का बस एक दो घंटे का धूप मिल जाए, वही काफ़ी है इन प्लांट्स के लिए। मेरे यहाँ पे तो आजकल बिल्कुल भी धूप नहीं आते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने शेड के नीचे रखा है और ऐसे भी विंटर में भी मेरे प्लांट्स यहीं पे रहते हैं, क्योंकि विंटर में यहाँ पे बहुत ही अच्छे से धूप आते हैं और अप्रैल से यहाँ पे धूप आना ख़त्म हो जाते हैं। अभी बिल्कुल भी धूप नहीं मिलता है, एक मिनट का भी धूप नहीं आते हैं यहाँ पे। तो इसीलिए समर में आप अगर धूप नहीं भी देते हैं तो वो तो आप लोगों के सामने ही है। देखिए मेरे यहाँ पे बिल्कुल भी धूप नहीं आते हैं। और अगर इसीलिए आप अगर धूप देने से अच्छा है, जैसे कि मेरा वो ब्लैक रोज़ आप लोग देख रहे हैं उसका कलर चेंज हो गया है, क्योंकि यहाँ पे धूप नहीं मिलता है इन सबको, तो इसीलिए कलर थोड़ा सा फेड हो गया है। फेड यानी ये देखिए इसका कलर थोड़ा ग्रीन हो गया है बीच में, तो वो इसीलिए धूप नहीं मिल रहा है। इसीलिए अगर हम कुछ दिन इसको सुबह एक घंटे का अगर धूप देंगे तो फिर से दोबारा वो ये इसका जो असल कलर है प्लम रंग कलर का, तो वो रंग फिर से इसमें आ जाएगा। तो इसीलिए धूप धूप हमें अभी इस समर में बस एक घंटे का भी आप दे तो इसका कलर सब कुछ बरकरार रहता है। तो ऐसा करके आप इन प्लांट्स को अभी धूप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात करते हैं इन प्लांट्स को हमें पानी कब और कैसे देना है वो देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये प्लांट्स को इतना तक मैंने फिंगर अंदर घुसा दिया सॉइल मीडिया में, फिर भी एकदम ड्राई है। तो इस समय हमें इन प्लांट्स का पानी देने का समय हो गया है। तो ऐसे करके आप फिंगर घुसा के भी देख सकते हैं। ऐसे तो हम लोगों का अंदाज़ा हो गया है, जिन लोग बहुत दिनों से Succulents कैक्टस ग्रो करते हैं उन लोग को तो अंदाज़ा ही है, ऐसे ही दे सकते हैं। अगर आप नया है तो ऐसा करके देख सकते हैं। जब देखें कि कम से कम आधा इंच जैसा सूखा है तब तो आप पानी डालें। और ये देखिए इस, इसमें थोड़ा थोड़ा मॉइस्ट अंदर है, ऐसे मॉइस्ट भी नहीं है, मतलब ठंडा जैसा अंदर है। इसमें भी हम इस समर में हम दे सकते हैं अभी भी, ये वाला में भी, लेकिन विंटर में तो आपको छः सात दिन के बाद ही पानी देने से हो जाता है। लेकिन अभी ड्राई सीज़न भी है तो इसीलिए इतना गर्माहट होता है, तो इस वजह से आपको दो दिन के अंदर अंदर पानी देना शायद पड़ सकता है। तो ये देखिए पानी हमें ऐसे करके, अगर ऐसा प्लांट है जो कि चारों तरफ प्लांट से भरा हुआ नहीं है तो तब आप ऐसे करके पानी दे सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप दे सकते हैं। देखिए पानी मेरा अंदर नीचे निकाल रहा, निकाल जाएगा बहुत ही जल्द। देखिए एक पाँच सेकेंड के अंदर ही पानी अंदर घुसा गया, घुस गया मतलब। और जैसे ये वाला प्लांट को भी अगर आपको ऐसे करके देना है तो साइड से ऐसे करके पानी देना है हमें। और एक तरीके से भी हम पानी दे सकते हैं, जैसे कि जो भी Succulents पूरा पॉट भरा हुआ रहता है प्लांट से, तब आप उसको ऐसे करके पानी डालिएगा, तब उन प्लांट्स के पत्ते में भी पानी नहीं लगेगा, क्योंकि पत्ते में रोज़ अगर पानी लग जाएगा तो पत्ते गलने का डर रहता है, वो गल भी जाता है। तो इसलिए आप तब ऐसे करके पानी दे सकते हैं, या फिर जो बीच बीच में पत्ते नहीं है वहाँ पे आप आराम से पानी डाल सकते हैं, तब भी आपका प्लांट्स अच्छा रहेगा। तो ऐसे ही करके आप पानी दे सकते हैं इन Succulents और कैक्टस को। और फ्रेंड्स अभी हम जो ज़रूरी बात है वो है इन प्लांट्स को हम गर्मियों में गलने से कैसे बचाएं। उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, हर महीने आपको ये देखिए ये साफ फंगिसाइड है, तो आपके पास जो भी फंगिसाइड पाउडर अवेलेबल है वो आपको एक चम्मच लेना है, एक लीटर पानी में उसको अच्छे से खोल के आपको हर महीने प्लांट्स का जो सॉइल मीडिया है उसमें डालना है। और हर महीने आपको प्लांट्स का पत्तियों में भी वो twenty two twenty five days के अंदर अंदर समर में आपको स्प्रे करना है। तब फिर ये जैसा एक चम्मच भरा के ले लिया, तब आप एक चम्मच से थोड़ा सा कम भी ले सकते हैं, तो आधा चम्मच से लेकिन ज़्यादा ले लीजिएगा। तो वो लेके एक लीटर पानी में खोल के वो फिर आपको सारे Succulents में स्प्रे करना है। तो वो twenty two twenty five days के अंदर अंदर कीजिएगा। और ये फिर हमें सॉइल मीडिया में डालना है, जो मिट्टी है उसमें। तो देखिए ऐसे करके आपको अच्छे से मिला लेना है और उसमें एक लीटर पानी डाल के प्लांट्स में डालना है। तो ये हर महीने एक बार करने से हो जाएगा। विंटर में तब थोड़ा लेट से करने से भी हो जाते हैं, लेकिन इस समर में आप हर महीने या फिर ट्वेंटी फाइव डेज़ के अंदर अंदर आप कीजिएगा तो आपका प्लांट नहीं गलेगा और उसका पत्तियाँ जितना भी है वो भी ख़राब नहीं होगा अच्छा रहेगा। तो मैं ऐसे ही करके केयर करती हूँ तो वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए ऐसे करके पानी लेके अभी इन पानी को हमें प्लांट्स में डालना है तो वो भी देखते रहिएगा। और फ्रेंड्स अभी हम बात करते हैं इन प्लांट्स को हमें कैसे जगह पे रखना चाहिए इन समर में। फ्रेंड्स ऐसे तो मैंने बोल दिया कि समर में हमें शेड के नीचे रखना है, तो आप तो शेड के नीचे रख लिया, उसमें से भी नहीं होगा तो भी ख़राब होने का बहुत ही ज़्यादा डर है, क्योंकि आप जहाँ पे भी रखेंगे वहाँ पे आपको जो डायरेक्ट हवा है वो आराम से आना जाना हो ऐसा जगह पे रखना चाहिए, ताकि हवा एक तरफ से घुसे और दूसरे तरफ से बाहर निकल जाए, ऐसे जगह पे आपको रखना चाहिए। यानी ऐसे ही आप बाहर में रखा बैल्कनी में जहाँ पे फिर हवा ऐसे नहीं आना जाना है जहाँ पे, तो फिर आपका प्लांट्स ऐसे ही गल जाएगा इस समर में, क्योंकि तब और गर्मियाँ ज़्यादा हो जाते हैं। इन प्लांट्स को ह्यूमिडिटी अच्छा लगता है, तो इसीलिए विंटर में ये सारे प्लांट्स बहुत ही अच्छा और हेल्दी रहता है। और आप अगर ऐसे करके रखेंगे, जितना भी गर्मी हो फिर भी आप हवा जो नेचुरल हवा है वो अगर प्लांट्स में अच्छे से लग जाए तो प्लांट्स आपका प्लांट्स अच्छा ही रहेगा। और फ्रेंड्स अगर आप शेल्फ में रखा है तो अंदर की तरफ जो भी प्लांट्स है वो सबको आप साइड में आगे की तरफ लेके आइए, क्योंकि मेरे एक प्लांट्स ख़राब भी हो गया है, वो ये शेल्फ के अंदर की तरफ है। और ऐसा अगर शेल्फ में है वो दीवार से आप जो मेन दीवार है वहाँ से आप थोड़ा सा दूरी में ही रखिएगा, क्योंकि वॉल का जो गर्मियाहट है वो भी मिल जाते हैं तो प्लांट्स और ख़राब होने का डर रहता है। तो इसीलिए आपको शेल्फ का ऊपर में रखने का कोशिश कीजिए, करना पड़ेगा ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स को, तो तो भी आपका प्लांट्स अच्छा रहेगा। और फ्रेंड्स अगर आपका प्लांट्स शेल्फ में नहीं है, खुला जगह में है, तो फिर और बहुत ही अच्छा है, मतलब वहाँ पे अगर हवा अच्छे से आना जाना करे, मतलब आता जाता रहे, तो आपका प्लांट्स बहुत ही अच्छा और हेल्दी रहेगा, जितना ही गर्मी क्यों ना हो। और ऐसे करके आप इन प्लांट्स को केयर कीजिएगा इस समर में। और फ्रेंड्स देखिए मेरे ये वाला प्लांट ख़राब हो गया है, देखिए इसको मैंने पत्ते एक पत्ते से ग्रो किया था और बहुत ही छोटा प्लांट था लेकिन हेल्दी था। और ये देखिए अंदर की तरफ है, शेल्फ का वॉल के पास में ही था।
तो मैंने देखा भी नहीं था ये ख़राब हो रहा था इस इतने दिनों से, मैंने ध्यान ही नहीं दिया था, तो उस वजह से देखिए ख़राब हो गया है। और देखिए ये जेट प्लांट भी मेरे अंदर का शेल्फ में है, लेकिन साइड में है, फिर भी वो ऊपर में जितना भी है वो सब के हेल्थ के हिसाब से ये अच्छा ही है, ये भी हेल्दी है, लेकिन फिर भी इसका कुछ पत्ते झड़ रहे हैं। तो ऐसे भी इस सीज़न में पत्ते थोड़ा बहुत तो झड़ते ही है, उस वजह से आप लोग टेंशन, आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। थोड़ा बहुत पत्ते झड़ते हैं इस सीज़न में। तो इसीलिए फ्रेंड्स यही मेरा बोलना था कि आप जहाँ भी रखें ये सबसे ज़्यादा बड़ा काम है आपका प्लांट्स में हवा अच्छे से लग जाए। तो ऐसे ही जगह पे आपको अपना सारे Succulents और कैक्टस को रखना है। और साथ में आप महीने में एक बार पेस्टिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं, तो आपका प्लांट्स में कोई भी पेस्ट वगैरह भी नहीं लगेगा। मैं भी नहीं करती हूँ, शायद दो तीन बार पूरा साल मिला के दो तीन बार ही स्प्रे किया है, क्योंकि मेरे प्लांट्स बहुत ही हेल्दी है और कोई भी पेस्ट वगैरह कीड़ा वगैरह कुछ भी नहीं लगा है। तो फिर भी आप नीम ऑयल का स्प्रे कीजिएगा, ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का स्प्रे कीजिएगा इन प्लांट्स में, तब आपका Succulents भी बहुत ही हेल्दी रहेगा और कोई भी कीड़ा वगैरह नहीं लगेगा और लगने का डर भी नहीं रहेगा। और इसीलिए मैं दो तीन बार स्प्रे भी किया है मैंने, तो आप भी स्प्रे कीजिएगा। तो आप एक डेढ़ महीने में एक बार स्प्रे कीजिएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। तो फ्रेंड्स मैंने समर का सारे केयर टिप्स आप लोगों को बता दिया है, तो आप लोग भी बिल्कुल वैसा ही करके केयर कीजिएगा, तो आपका प्लांट्स भी बिल्कुल मेरा जैसा ही हेल्दी रहेगा और इस समर में भी आपका Succulents भी गलेगा नहीं। और फ्रेंड्स मैं मेरे Succulents को क्या क्या फर्टिलाइज़र देती हूँ, कैसे करके देती हूँ, वो भी आप लोगों के साथ SHARE करूँगी, वो दूसरा वीडियो में आप लोगों के साथ SHARE करूँगी। तो फ्रेंड्स आज ये केयर टिप्स जितना भी मैं करती हूँ वो सारे डिटेल्स आप लोगों के आप लोगों को बता दिया, इसीलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा बन गया है। फिर भी फ्रेंड्स आप लोग पूरा वीडियो बहुत ही अच्छे से देखिएगा तो आपका प्लांट्स भी बिल्कुल मेरा जैसा ही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से रहिए और खुश रहिए और हमारे लिए भी थोड़ा सा दुआ कीजिएगा। Thank you so much for watching.